वोल्केनो यानी ज्वालामुखी के फटने से आपने लोगों की जान जाते हुए तो सुना होगा, लेकिन क्या इससे धरती या हमारे पर्यावरण पर भी असर पड़ता है? आइए जानते हैं। ये पिक्चर है हुंगा टोंगा वोल्केनो की, जो जनवरी 2022 में साउथ पैसिफिक ओशियन में पानी के अंदर फटा था, जिसके ऊपर Indian Express explain section में आज आर्टिकल भी आया है। वाटर वेपर अपने आप में एक नेचुरल ग्रीन हाउस गैस का काम करता है। ग्रीन हाउस गैस वो होती हैं जो अर्थ के तापमान को बढ़ाती हैं। ऐसे ही कुछ हुंगा टोंगा वोल्केनो के फटने से हुआ है। लगभग साठ हज़ार ओलंपिक स्विमिंग पूल्स के बराबर का पानी वाटर वेपर के रूप में इसने आसमान में स्ट्रेटोस्फेयर की लेयर तक पहुंचा दिया है। इसके विपरीत 1991 में फिलीपींस के पिनाटुबो में हुए वोल्केनिक इरप्शन से सनशाइन डिम हुई थी, यानी कि धरती का तापमान घट गया था। IPCC international panel for climate change का कहना है कि पिनाटुबो जैसा एक वोल्केनो इरप्शन इस सदी में भी देखने को मिल सकता है। हुंगा टोंगा की बात करें तो माना ये जा रहा है कि 2023 के इतने गर्म होने के कई कारणों में से एक ये भी हो सकता है। खास करके इस साल जून से अगस्त तक इस गर्मी अपने रिकॉर्ड स्तर पर रही है, चाहे फिर वो जापान हो या अमेरिका, सभी ने गर्मी की मार को झेला है। आइए अब होंगा टोंगा वोल्केनो की लोकेशन को समझते हैं। यह एक सबमरीन वोल्केनो है जो कि पैसिफिक ओशन के साउथ में स्थित टोंगा टापू पर फटा था। आज का लेक्चर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपका फीडबैक ही मेरी ट्रेनिंग का हिस्सा है। फिर मिलेंगे अगले ऐसे ही किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत।